हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल gskikhan। तो gskikhan बनाएगी आपको पहलवान। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा प्रमुख जो जी शिखर सम्मेलन हुए हैं इनसे संबंधित क्वेश्चंस को डिस्कस करने का। ओके, तो आज की इस क्लास में आपको हम पहलवान बनाने वाले हैं gs शिखर सम्मेलन वाले टॉपिक में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू हो जाइए। तो हम आशा करेंगे आपकी क्लास है तो उसको आप लोग सपोर्ट करेंगे। क्लास में कम से कम 500 प्लस लाइव स्टूडेंट्स आप लोग लेकर के आएंगे। ओके, चलिए साथियों शुरू करते हैं आपकी क्लास को और देखते हैं आपका पहला क्वेश्चन। तो आपकी क्लास है, इसको आपको सपोर्ट करना है। ओके, तो मेरे प्यारे दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। आप लोग क्लास को अपने शेयर कर दीजिए इससे पहले। चलिए फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन दिया गया है कि जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है। पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए। तो Japan, France, Bharat, Germany, comment करें। वेरी गुड, इस क्वेश्चन के लिए right answer option number E हो जाएगा, जापान। फटाफट से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, आप लोग फटाफट से आंसर करते रहिए और क्लास को अपने शेयर करते रहिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है, तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? जकार्ता, वियना, अरुषा या ब्राजीलिया? कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ है? ये जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया में हुआ है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। देखिए ऑप्शंस पढ़ेंगे तो आपका काफ़ी समय जाएगा, है ना। तो फटाफट से क्वेश्चन पढ़िए, आंसर डिस्कस करिए और आगे बढ़ते हैं। ओके, तो कम समय में आपके ज़्यादा क्वेश्चंस कवर होंगे और सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इससे बाहर एग्जाम में क्वेश्चन आपके नहीं जाएंगे, मैं ये लिख के दे सकता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। चलिए बताइए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए, जोहान्सबर्ग यानी कि दक्षिण अफ्रीका। तो, तो जोहान्सबर्ग में पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 आयोजित हुआ है, याद रखिएगा। ओके, चलिए डियर फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है कि शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की मेज़बानी किस देश ने की है? आपके ऑप्शंस हैं किर्गिस्तान, भारत, चीन या पाकिस्तान। चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी भारत, बिल्कुल सही आंसर है। तो शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ इसकी मेज़बानी किसने की है? तो भारत ने किया है। ओके, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है आपके सामने, जी ट्वेंटी यानी कि जी ट्वेंटी ट्वेंटी वन शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की है? बताइए। आपके ऑप्शंस दिए गए हैं Germany, Britain, Bharat, Singapore. Very good, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Bharat. Clear. तो जी ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी वन शिखर सम्मेलन की जो सम्मेलन की अध्यक्षता है ये भारत ने किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए आपका अगला क्वेश्चन आपके लिए है कि वर्ष 2024 में, ध्यान से पढ़िएगा कि वर्ष 2024 में क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा। चलिए देखते हैं कौन बता पाएगा इसका आंसर। फटाफट से कमेंट करिए। और मैं आपको फिर से एक चीज़ बता दूं तो फ्रेंड्स, इससे बाहर आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। अगर जी शिखर जी सेवन शिखर सम्मेलन से क्वेश्चंस अगर एग्जाम में पूछेगा तो इससे बाहर नहीं आएंगे। और मैं हर टॉपिक आपका कवर करा रहा हूँ। अभी आज चर्चित निधन भी हम डिस्कस करेंगे, इसके अलावा जीआई टैग वाला टॉपिक है वो भी डिस्कस करेंगे, और भारत में प्रथम राज्यों की योजनाएं, राज्यों के मुख्यमंत्री, ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। आप लोग क्लास करने के बाद में चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के हर क्लास को देख सकते हैं। तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के आंसर की, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सेकंड हो जाएगा भारत। ठीक है, चलिए ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होगा? आपके ऑप्शन है मेडागास्कर, कोलंबिया, बार बारबाडोस या संयुक्त अरब अमीरात। इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात। Clear, option D. चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के एक सौ इकतालीसवें सत्र का उद्घाटन कहाँ किया है? तो इंदौर, मुंबई, पणजी, दिल्ली। कमेंट करें। वेरी गुड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा, Mumbai. Okay dear friends, option number B हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, आठवां ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? आपके ऑप्शन है नई दिल्ली, शंघाई, डरबन या मॉस्को। इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, नई दिल्ली। तो आठवां ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो नई दिल्ली में आयोजित हुआ, याद रखिएगा। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? आपके ऑप्शन दिए गए पेरिस, दिल्ली, दुबई या मॉस्को। कमेंट करें।
इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, दिल्ली। क्लियर? तो वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण दिल्ली में आयोजित हुआ है। क्लियर? चलिए डियर फ्रेंड्स, हम देखते हैं इस क्लास का अब अगला प्रश्न। आप लोग क्लास को अपने शेयर करते रहिए। अगला प्रश्न आपके लिए दिया गया है जी सेवन शिखर सम्मेलन, ठीक है ना, सेवन होना चाहिए। तो जी सेवन चीन शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? या 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? कमेंट करें। तो जी सेवन चीन शिखर सम्मेलन जो है ये हवाना, ठीक है ना, कहाँ पे हो रहा है, हुआ है फ्रेंड्स? हवाना में हुआ है। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। आप लोग क्लास को अपने शेयर करते रहिए। अगला प्रश्न दिया गया है 2023 में यूनेस्को विश्व धरोहर समिति का 45वां सत्र कहाँ आयोजित हुआ है? आपके ऑप्शंस हैं रियाद, वाशिंगटन, नुसंतारा या कोपनहेगन। कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D, Copenhagen. Okay, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, नाटो शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? Copenhagen, Denmark, Brussels, Belgium, Amsterdam, Netherland या विल्नियस, लिथुआनिया। बताइए। चलिए, तो नाटो शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ है? फ्रेंड्स याद रखना है आपको ये विल्नियस, ठीक है ना, तो विल्नियस जो कि लिथुआनिया में है। ओके, तो ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न दिया गया है, ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रायसीना डायलॉग 2023 के आठवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया है? प्रधानमंत्री मोदी ने रायसीना डायलॉग 2023 के आठवें संस्करण का उदाहरण, उद्घाटन कहाँ किया है बताइए। कोलकाता, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद या नई दिल्ली? फटाफट से बताइए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा। ओके, नई दिल्ली। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो दावोस, ग्लासगो, दुशांबे या जकार्ता। बताइए कि विश्व आर्थिक मंच शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, दावोस यानी कि स्विट्जरलैंड में। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो अहमदाबाद, गुजरात, कोच्चि, केरल, मुंबई, महाराष्ट्र, इंदौर, मध्य प्रदेश। बताइए। सत्रहवां प्रवासी पक्षी जो दिवस है ये कहाँ पे हुआ है? तो ये इसका आयोजन मध्य प्रदेश यानी कि इंदौर, इंदौर मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ है। क्लियर। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? Mauritius, Bharat, Fiji, Scotland. Comment करें। इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, फिजी। तो विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 की जो मेजबानी है ये फिजी देश ने किया है। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? फटाफट से कमेंट करें। क्वेश्चन मैं आपका फिर से पढ़ता हूँ, संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ है बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B, New York, America. Okay, संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 का आयोजन अमेरिका में हुआ है, न्यूयॉर्क के, यानी अमेरिका के न्यूयॉर्क में। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीसरे ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो चेन्नई, कोच्चि, इंदौर या मुंबई? कमेंट करें। वेरी गुड। तो इस क्वेश्चन की बात की जाए तो पूछा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीसरे ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो मेरे शेरों याद रखना है आपको, ये मुंबई में किया गया है। क्लियर। ऑप्शन नंबर डी जिनका आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं जाएगा, मैं लिख के दे रहा हूँ। आप लोग क्लास को बस सपोर्ट करिए, क्लास को ध्यान से समझिए, ठीक है। और इससे बाहर मैं बार बार बोलता हूँ क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, Economic Times Global Business Summit 2023 कहाँ आयोजित हुई है? तो Economic Times Global Business Summit कहाँ आयोजित हुई है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। ओके, कहाँ पर? नई दिल्ली में। चलिए अगला प्रश्न है, वर्ष 2023 में जलवायु परिवर्तन और परमाणु ऊर्जा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो मेडागास्कर, कोलंबिया, बारबाडोस या संयुक्त अरब अमीरात? कमेंट करें।
तो ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात। क्लियर। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न दिया गया है कि हिंद महासागर रिम एसोसिएशन मंत्रिपरिषद की बैठक 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? भूटान, भारत, चीन या श्रीलंका? कमेंट करें। तो हिंद महासागर रिम एसोसिएशन मंत्रिपरिषद की बैठक जो है, इसकी जो मेज़बानी है ये श्रीलंका ने किया है। किसने किया है फ्रेंड्स? किस देश ने? श्रीलंका ने, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तेरहवां हिंद प्रशांत सेना प्रमुखों का सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तेरहवां हिंद प्रशांत महासागर हिंद प्रशांत सेना प्रमुखों का सम्मेलन कहाँ पर हुआ है, बताइए। ऑप्शन आपके सामने, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा। याद रखना है तेरहवें हिंद प्रशांत सेना प्रमुखों का जो सम्मेलन है ये नई दिल्ली में हुआ है। चलिए अगला प्रश्न है, 2023 में पहले वैश्विक हल्दी कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी किस शहर ने किया है? कमेंट करें। तो पहले हल्दी कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी किस शहर ने की है? मुंबई, लाहौर, पेरिस, कोलंबो। कमेंट करें फटाफट से। चलिए इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, मुंबई। ठीक है, तो पहले वैश्विक हल्दी कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी मुंबई ने किया है। क्लियर। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ किया है? कोलकाता, हैदराबाद, नई दिल्ली, विशाखापट्टनम। कमेंट करें। तो अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? नई दिल्ली में। Clear. Option number C, option C जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। आप लोग प्लीज़ फ्रेंड्स अपने क्लास को सपोर्ट करते रहिए। आप लोग खुद देखिए कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हम लेकर के आए हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कानून पर संयुक्त राष्ट्र आयोग दक्षिण एशिया सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा बी, भारत। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कानून पर संयुक्त राष्ट्र आयोग दक्षिण एशिया सम्मेलन 2023 की मेज़बानी किस देश ने किया है? तो ये भारत ने किया है। चलिए अगला प्रश्न है, रिवर सिटीज़ अलायंस धारा की वार्षिक बैठक किस शहर में आयोजित हुई है? तो रिवर सिटीज़ अलायंस धारा की वार्षिक बैठक जो है 2023 किस शहर में आयोजित हुई है? कमेंट करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन सी, ये पुणे में हुई है। चलिए अगला प्रश्न है, 2023 में इंटरपोल, ठीक है ना, तो इंटरपोल की इक्यानवीं महासभा की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? कमेंट करें फटाफट से। इंटरपोल यानी कि इंटरनेशनल पुलिस, ठीक है, और इसकी मेजबानी Austria, Vienna. Okay, option A हमारा इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, 2023 में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ का प्रथम पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? आपके ऑप्शन हैं आइजोल, गांधीनगर, हैदराबाद या नोएडा। बताइए। चलिए 2023 में विश्व स्वास्थ्य संगठन का प्रथम पारंपरिक औषधि औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन जो है ये कहाँ पे आयोजित हुआ है? तो ये गांधीनगर यानी गुजरात में हुआ है। ओके, अगर आपने अपना आंसर ऑप्शन नंबर बी चुना हुआ है, बिल्कुल सही आंसर है आपका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से आपके लिए अगला प्रश्न। चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को क्लास को लाइक करते चलिए और शेयर करते चलिए। आप खुद देखिए कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए हम लेकर के आए हैं। अगला प्रश्न है, 2023 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की अंतर सरकारी वार्ता समिति का दूसरा सत्र कहाँ आयोजित हुआ है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन हैं Delhi, Bharat, Paris, France, London, England या बीजिंग, चीन। कमेंट करें। वेरी गुड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Paris, France. Okay, तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number B आ रहा है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, 2023 में भारतीय विज्ञान कांग्रेस के 108वें सत्र को किसने संबोधित किया? आपके ऑप्शन हैं निर्मला सीतारमन, जगदीप धनखड़, नरेंद्र मोदी या पीयूष गोयल। कमेंट करें।
वेरी गुड। 2023 में भारतीय कांग्रेस, भारतीय विज्ञान कांग्रेस के 108वें सत्र को नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित किया है। क्लियर, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, 2023 में विश्व मसाला कांग्रेस का 14वां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? Tokyo, Rome, Mumbai, Montreal. Comment करें। इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, मुंबई। क्लियर, ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आ रहा है, वेरी गुड। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की अठारहवीं सॉरी अठहत्तरवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो दोस्तों क्या आप जानते हैं, मेरे शेरों शेरनियों, क्या आपको पता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा की 78वीं बैठक कहाँ आयोजित हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं ग्लासगो, न्यूयॉर्क, जकार्ता या कोपेनहेगन। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, New York, America. Okay, option number B जिनका भी आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, 18वां पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? नॉर्डी, जकार्ता, पोर्ट लुइस या अस्ताना। कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Jakarta. Clear, option number B हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, 2023 में नौसेना कमांडरों के सम्मेलन का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो बेंगलुरु, गांधीनगर, कोच्चि, नई दिल्ली। बताइए। ओके, ऑप्शन डी नई दिल्ली में हुआ है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, 20वां आसियान भारत शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? कमेंट करें। 20वां आसियान भारत शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? फटाफट से बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, जकार्ता यानी Indonesia. Okay, option A is the right answer. चलिए अगला प्रश्न, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया है। बहुत अच्छा प्रश्न है, बताइए। ऑप्शन है आपके श्रीनगर, बेंगलुरु, लखनऊ, ग्वालियर। ग्वालियर में किया गया। Okay, option D clear. Option D हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहां पर आयोजित पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक की अध्यक्षता की है? वाराणसी, उत्तर प्रदेश, तिरुवनंतपुरम, गांधीनगर, हैदराबाद। बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, Gandhinagar, Gujarat. Clear, option C is the right answer of this question. अगला प्रश्न दिया गया है, 2023 में अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की 81वीं बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? अच्छा प्रश्न है, दोबारा से देख लीजिए। प्रश्न में पूछ रहा है आपसे कि 2023 में अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति यानी कि ICAC, ठीक है, की 81वीं बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी, बताइए। चलिए, तो अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मुंबई, भारत। चलिए अगला प्रश्न है, पहले ग्लोबल इंडिया एआई 2023 सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Bharat, France, Nepal, Japan. Comment करें। ऑप्शन ए भारत करेगा। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वर्ष 2023 में वैश्विक पर्यावरण सुविधा की 7वीं असेंबली कहाँ आयोजित हुई है? बताइए। तो बोगोटा, वैंकनूर, जकार्ता या ग्लासगो? बताइए। ऑप्शन बी वैंकनूर। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन बी आ रहा है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 2023 में संरचनात्मक अखंडता पर तीसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? आपके ऑप्शन है विजयवाड़ा, तिरुवनंतपुरम, बेंगलुरु या मामलापुरम। कमेंट करें।
Very good. इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D, Mamallapuram, Tamil Nadu. Okay, चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला प्रश्न। आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय गवर्नरों की चौथी बैठक कहाँ आयोजित हुई है? बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मार्कोस मोरक्को। तो मार्कोस एंड मोरक्को में भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वित्त शिखर वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की चौथी बैठक आयोजित हुई है। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है, भारत और फ्रांस के बीच पांचवां वार्षिक रक्षा संवाद कहाँ आयोजित हुआ है? कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पेरिस। तो भारत और फ्रांस के बीच पांचवां वार्षिक संवाद जो है ये पेरिस में आयोजित हुआ है। Clear, option number A. तो फ्रेंड्स आज की इस क्लास में इतना ही, ठीक है दोस्तों। आज की हमारी जो क्लास है इसमें इतने क्वेश्चंस हैं। आशा करेंगे आप सबको क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। सब लोग क्लास को अपने लाइक और शेयर कर दीजिए, ठीक है। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही डेली टॉपिक वाइज पढ़ने क्लासेस को पढ़ने के लिए, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे आपके लिए, मिलता हूँ आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए फ्रेंड्स आप सब लोग अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, पढ़ाई करते रहिए। Take care friends, bye bye.